आज मैं आपके साथ shahi paneer की रेसिपी शेयर करने जा रहा हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। मैंने पनीर की और भी रेसिपीज़ अपलोड की हुई है, जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, तो आप वहां से रेसिपीज़ देख सकते हैं। जब भी आप मेरा वीडियो देखें तो वीडियो के ऊपर प्ले आइकॉन बटन आता है, तो आप वहां से प्रेस करके और रेसिपीज़ देख सकते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कीजिए, जिससे आपको मेरी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल सके। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। पैन में एक टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को एक बार अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जैसे ही गर्म हो जाए गैस फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे। दो तेज़ पत्ते, दो से तीन हरी इलायची, आधा इंची दालचीनी, एक काली इलायची, दस से बारह साबुत काली मिर्च, वन फोर टी स्पून सौंफ। अब सारे होल मसालों को थोड़ा सा पॉपअप होने देंगे। एक रफली कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। धीमी आंच पे करीब एक से दो मिनट के लिए ऑयल के साथ भूनेंगे। आधी कटोरी काजू लेंगे, यानी करीब तीन से चार टेबलस्पून काजू, थोड़ा सा नमक, एक स्लाइस की हुई हरी मिर्च। काजू को मैंने पानी में भिगोकर दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देता, जिससे थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और बॉईल करने में आसानी रहे। आधा कटोरी पानी ऐड करेंगे। उसके बाद ढक्कन लगाकर धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट के लिए बॉईल होने देंगे, जिससे जो होल मसाले उनका भी अरोमा अच्छी तरह से अंदर तक आ जाए और काजू और प्याज भी बॉयल हो जाए। तो अब गैस को बंद कर देंगे। इनमें जो होल मसाले हैं उनको हम बाहर निकाल देंगे, क्योंकि अगर इनको साथ में रखेंगे तो ग्रेवी का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। होल स्पाइसेस का जो अरोमा है वो ऑलरेडी अंदर आ चुका है, तो साथ में इनको ग्राइंड करने की ज़रूरत है नहीं। जो छोटे-छोटे स्पाइसेस है उनको ऐसे ही रहने देंगे। अब इनको ठंडा करने के लिए रख देंगे ताकि पीसने में आसानी रहे। अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। जो इसमें पानी था उस पानी को भी जार में डाल दिया है। अब पीस कर फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो अच्छी तरह से फाइन पेस्ट बना लिया है। वैसे इसके अंदर पानी ऐड करने की ज़रूरत है नहीं, अगर थोड़ा सा थिक हो तो थोड़ा सा पानी ऐड करके पीस लीजिए। एक टेबलस्पून घी ऐड करेंगे, एक ही टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो घी का इस्तेमाल कर लीजिए या फिर ऑयल का इस्तेमाल कर लीजिए। मैंने घी इसलिए डाला है ताकि ग्रेवी के अंदर अच्छा फ्लेवर आए। दो चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरह से पका लेंगे ताकि जो जिंजर गार्लिक का कच्चापन है वो निकल जाए। गैस फ्लेम को लो ही रखना है।
एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर ऐड करेंगे, जिससे ग्रेवी के अंदर थोड़ा स्पाइसी बन रहे। एक टीस्पून सफ़ेद काली मिर्ची का पाउडर अच्छी तरह से मिक्स करके करीब 25 से 30 सेकंड के लिए पकाएंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो जो मसाला है वो जल जाएगा। तो जिंजर गार्लिक और मसाला अच्छी तरह से पका लिया है। अब इसमें पेस्ट ऐड करेंगे। जो हमने बॉईल करके पेस्ट बनाया था उस पेस्ट को ऐड करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करके धीमी आंच पे एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे मसाला के साथ जो पेस्ट है अच्छी तरह से पक जाए। कंटिन्यू स्टर करते रहेंगे जिससे नीचे लगे नहीं। जिस बाउल में काजू और अनियन का पेस्ट था उसी बाउल में आधा कटोरी पानी लिया है। पानी को ऐड करके कंटिन्यू मिक्स करते रहेंगे। Medium to low gas flame पे पकने देंगे। तो आप देखते हो मसाला अच्छी तरह से पक गया है, उस पर रोगन आ गया है। एक कटोरी फेंटा हुआ दही ऐड करेंगे। जब भी आप दही लें, दही थोड़ा सा खट्टा लें ताकि ग्रेवी के अंदर अच्छा टेस्ट आए। जब तक ग्रेवी में एक उबाल नहीं आ जाता है तब तक कंटिन्यू हिलाते रहना है, नहीं तो दही फट जाएगा। दही डालने के बाद ग्रेवी में अच्छी तरह से उबाल आ गया है, तो अब दही फटेगा नहीं। ढक्कन लगाकर धीमी आंच पे दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे ग्रेवी अच्छी तरह से पककर तैयार हो जाए। तो आप देखते हो ऊपर रोगन आ गया है, इसका मतलब ग्रेवी अच्छी तरह से पक गई है। एक स्लाइस की भी हरी मिर्ची ऐड करेंगे, जिससे ग्रेवी के अंदर अच्छा स्पाइसीनेस भी आएगा और फ्लेवर भी आएगा। 200 ग्राम क्यूब्स में कटा हुआ पनीर ऐड करेंगे। अगर ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाए तो आप गर्म करके पानी ऐड कर लीजिए। ढक्कन लगाकर धीमी आंच पे पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे ग्रेवी जो है वो पनीर के अंदर तक चली जाए। चार से पाँच टेबलस्पून क्रीम ऐड करेंगे। आप क्रीम की जगह होममेड मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रीम के साथ ग्रेवी को अच्छी तरह से पका लिया है। एक चम्मच ड्राई कस्तूरी मेथी को हाथ से अच्छी तरह से मसल कर ऐड कर लेंगे। अगर कस्तूरी मेथी पाउडर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर लीजिए। उसके बाद करीब एक मिनट के लिए पकने देंगे।
तो मेथी को gravy के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं ऊपर हल्का सा रोगन आ गया है। तो अब हमारा shahi paneer बनकर तैयार है। गैस को स्विच ऑफ कर देंगे। तो shahi paneer बनकर तैयार है, गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। आप इसको पुलाव के साथ, राइस के साथ, चपाती या नान के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही रिच डिश है, तो आप घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी, आपका अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।